आज हम लोग शुरू करने वाले हैं बिहार विश्वविद्यालय के जो छात्र हैं, जो मास्टर्स के छात्र हैं, सेकेंड सेमेस्टर Inorganic chemistry के छात्र हैं, उनके लिए syllabus का आकलन किया है। सेकेंड सेमेस्टर में किस तरह पढ़े कि इनऑर्गेनिक में अच्छा Mark's आए, किस तरह पढ़े कि इनऑर्गेनिक में बेस्ट Mark's आए, क्योंकि इनऑर्गेनिक में बहुत सारे बच्चे को दिक्कत होती है। इसलिए Benzyne Academy अपने यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे जो भी Inorganic chemistry के छात्र हैं, सेकेंड सेमेस्टर के छात्र हैं, जिनको इनऑर्गेनिक पढ़ना है, इनऑर्गेनिक से डर लग रहा है, उन सभी के लिए Benzyne Academy ऑफलाइन और ऑनलाइन मोड में Inorganic chemistry second semester का पढ़ाने का काम शुरू की है। आप लोग जल्द से जल्द Benzyne Academy के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे जुड़े, इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और जितने भी बिहार विश्वविद्यालय के तमाम छात्र हैं जो केमिस्ट्री के छात्र हैं, वह इस वीडियो को ज़रूर देखें, उनको काफ़ी बेनिफिट होगा, केमिस्ट्री के इनऑर्गेनिक क्षेत्र में काफ़ी उनको हेल्पफुल भी होगा। तो आज हम लोग इस syllabus का चर्चा करेंगे, कौन सा बुक पढ़ना है, बुक के बारे में बताएंगे, कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कितना का syllabus होता है, कितना Mark's आता है। ये syllabus आपको जनरली बिहार विश्वविद्यालय के वेबसाइट पे मिल जाएगी, वहाँ से आप ले सकते हैं। बट आपको हम गाइड करेंगे कि किस तरह पढ़िए, कैसे पढ़िए कि आपको अच्छा Mark's आए। इनऑर्गेनिक में सबको डर लगता है, वो डर आपको ना लगे, डर का फोबिया ख़त्म हो जाए, उसका हम लोग गाइड करेंगे, आपको समझाएंगे कि किस तरह इनऑर्गेनिक में अच्छा Mark's आ जाता है, कि कितना टॉपिक पढ़ेंगे कि 40 से 50 के बीच में Mark's आ जाए, और कितना टॉपिक पढ़ेंगे कि 50 से लेके 60 के बीच में Mark's आ जाए। इतना Mark's आने के लिए आपको कैसे पढ़ना पड़ेगा वो गाइड करेंगे, क्योंकि मेरे को इसके बारे में एक्सपीरियंस है, आइडिया है, हमने किस तरह किया था वो भी एक्सपीरियंस आपको शेयर ज़रूर करेंगे। तो बिहार विश्वविद्यालय के तमाम छात्र जो केमिस्ट्री के छात्र हैं, जिनको इनऑर्गेनिक में डर लगता है, और अगर एमएससी के सेकंड सेमेस्टर के छात्र हैं तो ज़रूर इस वीडियो को देखें, लाइक करें, शेयर करें और Benzyne Academy से जरूर जुड़े। तो अगर हम लोग बात करें आ, कि एमएससी में जो एग्ज़ाम होता है वो कुल 70 Mark's का एग्ज़ाम होता है, जो आपको एग्जामिनेशन में रिटर्न लिखना पड़ता है, और 30 Mark's आपको सीआईए इंटरनल आपके कॉलेजेस में, आपके डिपार्टमेंट में, आपकी यूनिवर्सिटी में 30 Mark's एग्जाम होते हैं, और 70 Mark's एग्जाम आपके रिटर्न एग्जामिनेशन हॉल में होता है। Inorganic chemistry second semester की बात करते हैं बिहार विश्वविद्यालय के छात्र के लिए, तो, तो कुल यूनिट इसमें आपको 5 यूनिट कुल पढ़ने पड़ते हैं। इसके syllabus आपको वेबसाइट में मिल जाएगा, तो इसलिए वीडियो पॉज करने की, लिखने की जरूरत नहीं है। कुल 5 यूनिट होता है। उस 5 यूनिट में आप कितना यूनिट पढ़े कि आपको अच्छा Mark's आए, और कितना कम पढ़ के भी आपको अच्छा Mark's आए। एक तो होता है कि पूरा पढ़ जाए तो सबसे बेटर है, बेस्ट है कि आप पूरा पढ़ ले, बट कितना कम पढ़ के भी हम अच्छा Mark's लाएं उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, उसके बारे में बताएंगे कौन कौन से बुक पढ़े। जनरली कोई बता नहीं पाता है तो उसके बारे में भी आपको जानकारी मिलेगा।
आप लोग के पास ये बेटर अपॉर्चुनिटी है कि आपके सीनियर आपको गाइड कर रहे हैं, तो इससे भी आपको काफ़ी हेल्पफुल मिलेगा। तो ज़रूर जुड़े Benzyne Academy के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे और उसको सब्सक्राइब भी करें, शेयर भी करें, लाइक भी करें। और आने वाले समय में आपको ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मोड में आपको Benzyne Academy Inorganic पढ़ाने के काम करेगी। तो अगर आप देखें इसमें अगर syllabus की आकलन करें तो आपको पाँच यूनिट है टोटल पढ़ना। उस पाँच यूनिट में कौन-कौन से बुक पढ़ना है, किस टॉपिक के लिए कौन सा बुक पढ़ना है, किस टॉपिक को कितना डिटेल पढ़े कि हमको अच्छा मार्क्स में, किस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन आता है, किस टॉपिक अगर पाँच यूनिट में से अगर तीन यूनिट कर लेते हैं तो कितना मार्क्स आ जाएगा, दो यूनिट किसको छोड़ सकते हैं, किसको कर सकते हैं, वो सारा डिटेल हम लोग चर्चा करेंगे, क्योंकि इसके बारे में हमको एक्सपीरियंस है, आइडिया है, हमने भी किया है और हमने भी इसमें अच्छा मार्क्स अचीव किया है। अगर हम बात करें तो यूनिट फर्स्ट आपको पढ़ना बॉन्डिंग इन कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। तो बॉन्डिंग इन कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के लिए आप अजय कुमार की सबसे बेस्ट बुक होती है कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री की, वो आप पढ़ सकते हैं। अजय कुमार की बेस्ट बुक होती है, इसके अलावा कोई दूसरा बुक पढ़े ही नहीं। Ajay Kumar is the best book bonding in coordination compound. अगर इस सबका नोट्स चाहिए तो आप ग्रुप में मैसेज कर दीजिएगा, टेलीग्राम पे मैसेज कर दीजिएगा, पूरा नोट्स आपको मिल जाएगा। तो बॉन्डिंग इन कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के लिए आप अजय कुमार की बुक पढ़ें। Electronic spectra of transition metal complex, तो जो electronic spectra transition metal complex है वह भी आपको अजय कुमार में मिल जाएगी। बट अगर आपको एच कौर की स्पेक्ट्रा की एक बुक आती है, उसके स्टार्टिंग दस पंद्रह पेज होते हैं, उसमें पूरा इसका डिटेल लिखा हुआ और यहाँ से क्वेश्चन आता है। तो एच कौर का स्पेक्ट्रा होता है, उसमें इनऑर्गेनिक इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा होता है, उसको आप पढ़ लेंगे एच कौर से तो आपका काम चल जाएगा। नहीं तो अगर अजय कुमार है तो उससे भी हो जाएगा, बट एच कौर भी अच्छी बुक है। साइमेट्री इन केमिस्ट्री, तो साइमेट्री एंड केमिस्ट्री के लिए आप पूरी शर्मा एंड कालिया को पढ़िए, या जेम्स ई हुई को पढ़िए, या एफ ए कॉटन को पढ़िए। तो पूरी एन शर्मा कालिया आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा। अजय कुमार मार्केट में नहीं मिल रहा होगा, मिलेगा आपको ऑनलाइन मंगवाना पड़ेगा। इसका पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो पीडीएफ हम प्रोवाइड कर देंगे। जेम्स ई हुई भी आपको मार्केट में नहीं मिलेगा, ये भी ऑनलाइन मंगवाना पड़ेगा। एफ ए कॉटन भी आपको साइमेट्री ऑफ ग्रुप के लिए बेटर है, इससे भी आप पढ़ सकते हैं। चौथा था group in group theory in chemistry, तो ग्रुप थ्योरी केमिस्ट्री इस सभी बुक से पढ़ सकते हैं, पूरी शर्मा कालिया से, जेम्स ई हुई से, एफ ए कॉटन से पढ़ सकते हैं। आपको इनफ है, आपका पूरा डिटेल, पूरा एनालिसिस, कहाँ से क्वेश्चन आया, कैसे, पूरा क्लियर हो जाएगा। उसके बाद मेटल्स पाई कॉम्प्लेक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ओ एम सी को ऑर्गेनोमेटलिक केमिस्ट्री कहा था। इसको पढ़ने के लिए आप अजय कुमार की ओ एम सी आती है, ओ एम सी और बायो इनऑर्गेनिक, उसको खरीद लेंगे तो आपको सेकेंड सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर दोनों में काम चल जाएगा। या फिर जेम्स ई हुई है उससे आपको काम चल जाएगा। या मिसलर एंड टर अगर आप खरीद लेते तो वहाँ से भी आपको क्या बोलते हैं कि यह <coughs> मेटल ऑफ पाई कॉम्प्लेक्स के बारे में आपको काम चल जाएगा। इसे पढ़ लेंगे तो आपको इनफ है, इससे हो जाएगा। तो ये सब बुक था, क्योंकि जनरली बुक भी बच्चा को पता नहीं चल पाता है और कोई गाइड नहीं करने वाला होता है, तो जनरली हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि आपको एक मार्गदर्शन दे कि आप इस तरह इनऑर्गेनिक को पढ़ेंगे तो आपको इनऑर्गेनिक में अच्छे मार्क्स आएंगे। तो ये सब पाँच यूनिट आपको पढ़ना पड़ेगा और ये सब बुक पढ़ना पड़ेगा। वीडियोज़ लंबा हो बट आप पूरा देखें, आपको गाइड करेंगे कैसे पढ़े, कितना पढ़े, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, या बताने वाला बहुत कम आपको मिलेगा। तो ज़रूर इस वीडियो को पूरा फुल वॉच करें आप।
अगर हम आगे बात करें तो आगे हम अब हम लोग जो बात करना शुरू कर दिए हैं कि coordination bonding in coordination compound. Bonding in coordination compound की बात कीजिएगा तो बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आपको, जैसे कि आपको पता होगा कि फर्स्ट सेमेस्टर एग्जाम दिए हैं तो आपको पता है कि आपको इधर शॉर्ट क्वेश्चन बनाने पड़ते हैं और इधर लॉन्ग क्वेश्चन बनाने पड़ते हैं। दस, तीन लॉन्ग क्वेश्चन और आपको चार या पाँच शॉर्ट क्वेश्चन बनाने पड़ते हैं। तो इतना आप कर लेते हैं तो आपका बेड़ा पार हो जाता है, मतलब अच्छे सेवेंटी में सेवेंटी मार्क्स आ जाते हैं। चार इधर शॉर्ट और उधर क्या बोलते हैं आपको तीन लॉन्ग एंड तीस और चालीस सत्तर आता है। बट कितना इसमें कैसे पढ़े तो हमको अच्छा मार्क्स आया। तो बॉन्डिंग इन कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की बात करिएगा तो यहाँ से आपको एक तो दस नंबर में क्वेश्चन देखने को मिलता है और एक कभी-कभी पाँच मार्क्स में भी क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो अगर हम, हम अगर मेरी बात आप माने और मेरे पे विश्वास करें तो अगर आप तीन यूनिट अगर पढ़ लें, एक बॉन्डिंग इन कोऑर्डिनेशन कंपाउंड पढ़ ले, एक आप इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा ट्रांजिशन मेटल को पढ़ ले और एक मेटल पाई कॉम्प्लेक्स ओएमसी पढ़ ले, अगर तीन चैप्टर पढ़ लेंगे आप तो आपको 40 मार्क्स कहीं नहीं जाना है, 40 मार्क्स प्लस आएगा। ये तीन चैप्टर पढ़ लेंगे तो 40 मार्क्स प्लस आएगा, यानी 40 से लेके पैंतालीस पचास के बीच में मार्क्स आपको आसानी से आ जाएगा, आ जाएगा ये तीन चैप्टर। तो पहले इस तीन चैप्टर का हम डिटेल एनालिसिस करते हैं, कैसे पढ़ना आपको बताते हैं। तो effect of distortion on d orbital energy level Jahn Teller effect. तो सबसे पहले आंख बंद करके आप जॉन टेलर इफेक्ट के बारे में पढ़ेंगे। किस बारे में पढ़ेंगे? जॉन टेलर इफेक्ट। ये 10 मार्क्स में पूछेगा ही पूछेगा, इससे क्वेश्चन 100% आएंगे जॉन टेलर डिस्टॉर्शन से। उसके इससे ऑब्जेक्टिव में भी क्वेश्चन रहेगा और सब्जेक्टिव में भी क्वेश्चन रहेगा। तो जॉन टेलर इफेक्ट तो छोड़ना ही नहीं, छोड़ना ही है, छोड़ना ही नहीं है। स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज, स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज इंपॉर्टेंट है, यह जनरली फाइव मार्क्स की तरफ इससे क्वेश्चन आते हैं। Thermodynamics effect of crystal field theory, ये भी देख लीजिएगा, यह भी इंपॉर्टेंट है। Site selection in normal and inverse spinel structure, यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनेंगे कि कौन इनवर्स स्पाइनल है और कौन आपको नॉर्मल स्पाइनल है। और टेन मार्क्स में भी यहाँ से पूछ देते हैं ए बी सी करके, अगर कोई दस नंबर का क्वेश्चन पे ए बी सी करके स्पाइनल के बारे में पूछ देता है। Calculation hydration energy, lattice energy of complex evidence in support of covalent bonding, transition metal complex, यहाँ से मिला के, यानी स्पाइनल से मिला के evidence of hydration energy, lattice energy, covalent bonding in transition metal complex, सब मिला के यह दस मार्क्स का यहाँ से क्वेश्चन है। एक तो जॉन टेलर डिस्टॉर्शन पढ़िए, एक स्पाइनल पढ़िए और एक आपको हाइड्रेशन एनर्जी, लैटिस एनर्जी का एक न्यूमेरिकल भी पूछा जाता है, यहाँ से एग्जामिनेशन में पूछ दिया जाता है। तो यह दोनों आपको मिला के यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, हंड्रेड परसेंट आते हैं तो आते हैं, गारंटी है आते हैं।
तो ज़रूर इसको पढ़िएगा। और ये जो है इंपॉर्टेंट फिर है M O theory of M L six. जैसे सेमेस्टर वन में आप पढ़े थे C O two, N O two, H two O, C O, N O, इस सब का एमओ डायग्राम पढ़े थे। इसी प्रकार आपको कॉम्प्लेक्स का भी एमओ डायग्राम पढ़ना पड़ता है, जैसे कि सी ओ कोबाल्ट के साथ एन एस थ्री का कॉम्प्लेक्स दे देगा, उसका बोलेगा कि ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है, इसका बताइए कि एमओ डायग्राम कैसा होगा, टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स बताइए इसका एमओ डायग्राम कैसा होगा। तो एमओ डायग्राम भी यहाँ से पूछा जाता है। तो यह बात आप ध्यान रखिएगा कि एमओ डायग्राम भी आपसे पूछ लिया जाएगा दस मार्क्स में। तो MO theory, MO theory M L six with sigma and pi bonding ligand with using symmetry, symmetry के बारे में, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी के बारे में, यहाँ से भी दस मार्क्स का क्वेश्चन था। और एक इंपॉर्टेंट है charge transfer spectra on the basis of MO model, यानी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का जो मॉडल है उसमें चार्ज ट्रांसफर स्पेक्ट्रा आपसे पूछ लिया था। तो अगर coordination bonding in coordination compound में आप जेटीडी को पढ़ लेते हैं, स्पाइनल के बारे में पढ़ लेते हैं, एम एल सिक्स का कॉम्प्लेक्स बनाना सीख लेते हैं, hydration energy lattice energy complex निकालना आप सीख लेते हैं, कैलकुलेशन करना सीख लेते हैं, तो आपको यहाँ से पंद्रह से सोलह मार्क्स आपको देखने को मिलेगा। आपके ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव में शॉर्ट लॉन्ग सब मिला के पंद्रह से सोलह मार्क्स आप तीन यूनिट भी कर लिए ना आप, तो आपको चालीस प्लस मार्क्स हंड्रेड परसेंट आने ही आने हैं, वहाँ से बाहर नहीं जाएंगे। क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछेंगे पूछेंगे, पे भरोसा कीजिए, विश्वास कीजिए और syllabus का डिटेल एनालिसिस सुनिए, क्योंकि आपको बहुत कम लोग हैं जिसके बारे में जानकारी देंगे, इसको बताएंगे। तो हमने इसमें काम शुरू किया है, तो ज़रूर आप इसको देखें, जुड़े, समझे और इसको हो सके तो बिहार विश्वविद्यालय के तमाम छात्र तक इसको ज़रूर पहुँचाएँ। फिर आगे हम बात करें तो आगे है आपको electronic spectra of transition metal complex. तो इसको पढ़ने के लिए आप हमने बोला Ajay Kumar the best book, उससे पढ़ सकते हैं। तो इसमें हाँ, इसका तो पूरा हम डिटेल आप लोग कहिएगा तो बहुत जल्दी अगर आपको ऑफलाइन या ऑनलाइन दोनों मोड में Benzyne Academy 2nd semester का तीन यूनिट जो इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा ट्रांजिशन मेटल है, बॉन्डिंग इन कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है और ओएमसी है, इस तीनों यूनिट को फुल्ली डिटेल्स आपको यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे भी पढ़ाएगी और ऑफलाइन भी पढ़ाएगी। तो electronic spectra of transition metal complex में इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा में ग्राउंड स्टेट डी वन से लेकर डी टेन तक आपको निकालने आना चाहिए, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछ देता है। फिर आपको ओरेगल डायग्राम आना चाहिए, कहाँ D one system, D two system, D one से डी लेके D nine system. Tanabe Sugano diagram को आप छोड़ भी सकते हो, कोई उतना इंपॉर्टेंट नहीं, बट डी वन से डी नाइन तक का सिस्टम का ओरेगल डायग्राम आपको आना चाहिए, <clears throat> ये आपको इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी क्वेश्चन मिलते हैं आपको। फिर structure evidence, electronic spectra, spectrochemical, Neptune series जो होता है वहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं, स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज से भी क्वेश्चन आते हैं। उसके बाद चार्ज ट्रांसफर तो वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी दस मार्क्स देखने को मिलते हैं और यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं। अब दस में आएंगे कि पाँच में आएंगे कंफर्म नहीं हो तो क्वेश्चन सेट होने के बाद पता चलता है, बट क्वेश्चन देखने के बाद एग्जामिनेशन में कैसा आ रहा है, बट यहाँ से भी आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो जो जो पॉइंट पे हम जोर दे रहे हैं वहाँ से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएंगे, उसको तो आप जरूर पढ़े, वो आपके लिए वी वी आई इंपॉर्टेंट है। फिर electronic spectra, molecular addition of compound, symmetry का चर्चा हम थोड़ा लेट से करेंगे क्योंकि हमने कहा कि पहले हम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के बारे में चर्चा करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा के बारे में चर्चा करते हैं और उसके बाद हम लोग ओएमसी के बारे में चर्चा करते हैं। फिर जाके हम लोग साइमेट्री इन केमिस्ट्री का चर्चा करेंगे और फिर ग्रुप थ्योरी का चर्चा करेंगे। यह तीन यूनिट जो बता रहे हैं उसको तो जरूर पढ़े, उसके बाद हम बोलेंगे और कौन कौन पे आपको मेहनत करने की आवश्यकता है। इस तीन यूनिट पढ़ लेंगे तो आपको चालीस पचास चालीस नंबर इजिली वे में आ जाएगा आपको। ग्रुप थ्योरी इन केमिस्ट्री पे चर्चा करेंगे, उससे पहले हम लोग metal pi complex OMC very very important है, इसके लिए भी आप अजय कुमार की ओएमसी बुक आती है अलग से, या फिर आप पूरी शर्मा कालिया को भी देख सकते हैं। मेटल कार्बोनाइल का स्ट्रक्चर, सीओ का, एनओ का स्ट्रक्चर, उसका बॉन्डिंग, वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी, उसका स्पेक्ट्रा, इससे एक ऑब्जेक्टिव स्पेक्ट्रा से रहता है। सीओ एनओ का डायग्राम के बारे में पूछा जाता है कि CO plus, NO plus, NO minus का बॉन्ड और कहाँ इलेक्ट्रॉन जाएगा, कौन ए ल्यूमो होगा, कौन होमो होगा, उसका बारे में पूछ जाता है, उसका बॉन्डिंग के बारे में, उसका स्ट्रक्चर के बारे में। उसका प्रिपरेशन कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, प्रिपरेशन एग्जामिनेशन में उतना इंपॉर्टेंट रोल अदा नहीं करता, उसमें से क्वेश्चन आते भी नहीं है। बॉन्डिंग के बारे में आते हैं question, structure and important reaction transition metal, nitrosyl, dinitrogen, nitrosyl और डाइनाइट्रोजन ज़्यादा इंपॉर्टेंट। टेट्रा फॉस्फीन से क्वेश्चन आते हैं और जनरली प्रीवियस ईयर में आए भी नहीं है, तो नाइट्रोसिल और डाइनाइट्रोजन को पे ज़्यादा फोकस आप करेंगे। मेटल कार्बोनिल क्लस्टर को देखेंगे, यहाँ से तो हंड्रेड परसेंट आपको आएंगे ऑब्जेक्टिव में, सब्जेक्टिव में कि टोटल इलेक्ट्रॉन काउंट कर दो, मेटल क्लस्टर बता दो, उसका लोअर न्यूक्लियर कार्बोनिल कंपाउंड का स्ट्रक्चर बता दो, जैसे कि आप बेड रूल पढ़े तो उसी टाइप का इसमें हायर न्यूक्लियर का स्ट्रक्चर सबको बताने के लिए पूछा जाएगा, तो यह भी इंपॉर्टेंट है। अब अब हमने कहा कि अगर आपके पास समय बहुत कम है और आप सेकेंड सेमेस्टर Inorganic chemistry के छात्र हैं और समय बहुत कम है, तो मेरी बात को ध्यान से सुनिए, गौर से सुनिए, भरोसा कीजिए, क्योंकि ये आपको हम बता रहे हैं बहुत कम बच्चे को जानकारी होती है अपने सेमेस्टर में, हम लोग को बहुत कम जानकारी थी और हमने इसको आकलन किया, आपको बताने का काम करा है, तो ध्यान से सुनिए। अब तीन यूनिट पढ़ लिए, आप बॉन्डिंग इन कोऑर्डिनेशन कंपाउंड पढ़ लिए, आप इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा ट्रांजिशन मेटल पढ़ लिए और मेटल पाई कॉम्प्लेक्स पढ़ लिए, तो आपको 40 मार्क्स प्लस आने जा रहा है। और अब ग्रुप थ्योरी भी पढ़ लिए और साइमेट्री भी पढ़ लिए तो आपको आराम से 50 प्लस तो आएंगे ही आएंगे, 100% आएंगे। मगर ये तीन यूनिट कर लीजिएगा तो 40 प्लस 100% आएंगे, क्योंकि ये तीन यूनिट से आप तो पाँच यूनिट में तीन यूनिट कर ले रहे हैं तो क्वेश्चन बन जाते हैं आपको आराम से, तीन लॉन्ग बन जाएंगे, तीन दो, दो तीन आपको शॉर्ट बन जाएंगे, इतने बन जाते हैं, ये इतने बन जाते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब चलिए हम लोग अगर आप ग्रुप थ्योरी पढ़ लेते हैं तो अच्छी बात है। तो ग्रुप थ्योरी में आपको कहता है कि representation of group theory by matrix, matrix निकालने उसमें आना चाहिए, working out representation of C two भी सी थ्री बी का पॉइंट ग्रुप निकालना चाहिए, कैरेक्टर टेबल आपको निकालना चाहिए, ऑर्थो ऑर्थो जो ऑर्थोगोनलिटी थ्योरम है वो भी इंपॉर्टेंट है, दस मार्क्स में एक बार पूछे हुए प्रीवियस ईयर में, तो वो भी इंपॉर्टेंट है, जरूर देखिएगा। And it's important derivation derivation of character table, character table भी बहुत इंपॉर्टेंट, दस मार्क्स से पूछा जाएगा आपको जब भी पूछा जाएगा। और सी टू भी और सी थ्री बी का पॉइंट ग्रुप और कैरेक्टर टेबल जब भी पूछा जाएगा तो दस मार्क्स से पूछा जाएगा। इसके लिए पूरी शर्मा कालिया को पढ़ सकते हैं आप या एफ ए कॉटन को पढ़ सकते हैं, इसको आप जरूर पढ़ सकते हैं। फिर अगर हम आगे बात करें तो एक हमने symmetry, symmetry in केमिस्ट्री है। तो साइमेट्री इन एलिमेंट में अगर हम बात करें तो आप पढ़ सकते हैं symmetry element and symmetry operation के बारे में उसका डिफिनीशन होता है, कौन सब ग्रुप है, कौन ग्रुप है, कंजुगेट है एंड क्लास है, पॉइंट है, पॉइंट ग्रुप निकालना, उसका साइमेट्री रिप्रेजेंटेशन के बारे में मैथमेटिकली उसका मल्टीप्लिकेशन के बारे में, कैरेक्टर टेबल के बारे में, सी टू के भी के बारे में, सी थ्री भी के बारे में, तो इतना आप कर लेंगे तो आपको ठीक ठाक यहाँ से मार्क्स आ जाएगा। यानी आपको इनऑर्गेनिक में डरने की आवश्यकता नहीं है, आपको फोबिया की आवश्यकता नहीं। अगर आप ढंग से पढ़ेंगे तो आपको अच्छे मार्क्स आएंगे और इनऑर्गेनिक में अच्छे मार्क्स आते हैं, नॉलेज का अच्छा टेस्ट भी होता है इनऑर्गेनिक में। तो इनऑर्गेनिक को ढंग से पढ़ें, आपको आगे नेट गेट निकालने में भी Inorganic chemistry काफ़ी हेल्प करेगी। तो अगर आपके पास समय बहुत कम है और टाइम कम है तो आप तीन यूनिट जरूर करें, bonding in coordination compound, electronic spectra transition metal complex और मेटल पाई कॉम्प्लेक्स ओएमसी। तो यह तीन यूनिट Benzyne Academy अपने यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे भी, ऑनलाइन मोड में भी, और जिन बच्चे को ऑफलाइन पढ़ना होगा उनके लिए भी यह तीन यूनिट तो कंप्लीट Benzyne Academy पढ़ाएगी। बाकी दो यूनिट हम लोग एग्जाम ओरिएंटेशन देख लेंगे। तो यह सभी यूनिट जो है पूरा हम लोग फुल्ली एग्जाम ओरिएंटेशन ही देखेंगे। तो जिन लोग को भी जुड़ना है जरूर जुड़े Benzyne Academy के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे, इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। और बिहार विश्वविद्यालय के तमाम छात्र जो भी केमिस्ट्री के छात्र हैं, वो बीएससी के छात्र हैं, पार्ट वन के, पार्ट टू के, पार्ट थ्री के, एमएससी के छात्र हैं, eleven twelfth, I I T, JEE NET किसी के भी छात्र हैं, उन लोग उन लोग तक इस वीडियो को जरूर पहुंचाएं, उनको काफ़ी हेल्पफुल होगा। और Benzyne Academy से जुड़ने के लिए या Benzyne Academy का ये लोगो है, इसको देख सकते हैं और इससे आप जुड़ सकते हैं। Thank you, धन्यवाद। कोई भी कमेंट हो, कोई भी आपको जानकारी चाहिए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर व्हाट्सएप ग्रुप में आप मैसेज छोड़ सकते हैं। धन्यवाद।